Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे वो हमेशा दूसरों के फटे में टांग अड़ाता है, किसी के फटे में टांग मत अड़ाओ, वो उनके फटे में टांग अड़ा रही थी, हमारे फटे में टांग अड़ाना बंद करो। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए हम get involved in someone's matter का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है किसी के मामले में शामिल होना, किसी के मामले में घुसना। अपनी लोकल लैंग्वेज में हम इसका सेंस किसी के फटे में टांग अड़ाने से भी निकालते हैं। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद गेट इन्वॉल्व इन आता है, इसके बाद नाउन या फिर पजेसिव एडजेक्टिव, इन दोनों में से कोई एक आता है। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आएगा और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो पजेसिव एडजेक्टिव आएगा, जैसे कि my, your, his, her, our, their. एक बात का ध्यान रखेंगे कि अगर नाउन का यूज़ कर रहे हैं तो नाउन को एपोस्ट्रोफी एस के साथ यूज़ करेंगे। For example others, peoples, Rahul's, Riya's और लास्ट में मैटर आता है। यहाँ पर ये जो गेट है यह as a main verb use होता है, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि गेट्स, गॉट, गॉटन, गेटिंग। चलिए आप कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। वो हमेशा दूसरों के फटे में टांग अड़ाता है। He always gets involved in others' matters. He always gets involved in others' matters. किसी के फटे में टांग मत अड़ाओ। Don't get involved in anyone's matter. Don't get involved in anyone's matter. वो उनके फटे में टांग अड़ा रही थी। She was getting involved in their matter. She was getting involved in their matter. हमारे फटे में टांग अड़ाना बंद करो। Stop getting involved in our matter. Stop getting involved in our matter. वो क्यों हमारे फटे में टांग अड़ा रहा है? Why is he getting involved in our matter? Why is he getting involved in our matter? अब एक सेंटेंस आपके लिए, तुम्हें उनके मामले में टांग नहीं अड़ानी चाहिए। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे यह आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरे रोज़ आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। चलिए अब हम मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।